नमस्कार स्वगत्यापका हमारे अचार जागिंद्रमिशाज शेनल पर पित्र पक्ष में रोज रात घर में यहां जला दें एक दीपक पित्र दोस बदल जाएगा पित्र आशिरबाद में मिलेगी सभी कष्टो और संक्टों से मुक्ती दोस्तों पित्र पक्ष का आरंब होने वाला है यह 10 सितंबर से 25 सितंबर तक चलेगा पित्र देबों के निमित उनकी खुशी के लिए या फिर उनका आशिरबाद प्राप्त करने के लिए कुछ विशेश कार किया जाते हैं पित्र पक्ष में जो आपी कुंडली के पित्र दोस्त को भी समाप्त कर देगा तो अपने पूरुजों को पित्रों को याद करने उनके निमित स्रद्धा भाव व्यक्त करने और उनको प्रसन करने के लिए पित्रपक्ष का महापर्व साल में एक वार आता है और वो आता है अशुनी के महीने में यानि कि भाद्रपद मास के शुक्लपक्ष ये पूड्मया तिति से सुरुआत होती है और अशुनी मास के आमवश्यत तिति तक चलता है यानि कि ये 16 दिनों तक चलता है ये महापर्व और इनमें लगबग हर कोई अपने पित्रों को प्रसंद करने है तो प्रयास करता है जैसे कि स्राद करना तरपन करना उन्हीं के माध्यम से पित्रों को याद करते हैं और कहा जाता है कि हम जीवन में जो भी उन्नत करते हैं शब पितर देवों के कृपा और आश्तिवास ही कर पाते हैं अगर पित्री पक्ष में छोटे छोटे उपाय किये जाएं तो पित्र दोष समाप्त हो जाते हैं और जीवन में जो पित्र दोष जैसे की परेशानी है वो पित्रों के आश्तिवाश दूर हो जाता है क्योंकि अगर आपके पित्र देव परसंद हो जाएं तो आपक कि पूरिमा से असुनी मास के कृष्ण पक्षी आवश्या तक आपको ये छोटे-छोटे काम करने हैं जो आपके जीवन की हर परेशानी को दूर करेगा देखे इस महीने में पित्री गायतरी मंदर का भी जाप किया जाता है लेकिन आए हम सिंपल तरीके से आपको बताएं कैस आप अपने पित्र देवों को मनाएंगे ताकि आपकी नोकरी ब्यापसाय और उन्नती हो सके ब्यापार दुगना चल सके नोकरी में प्रमोशन हो सके जीवन में कष्ट परेशानिय समात्त हो सके और जो जैसे कि पित्र रस होने से क्या होता है कि नोकरी ब्यापार में सानियों से बचने के लिए आप रोज एक छोटा सा काम करें पित्र पक्ष के दिनों में पहला काम करें आपके घर के आसपास जहां भी पीपल का ब्रिच है आप चाहे तो वहां पर जाकर एक लोट जल में एक चुटकी काला तिल थोड़ी सी मिठी वस्त डाल कर अरपित कर दे और साथी साथ आप चाहें तो पीपल के ब्रिच के निचे आप साम के समय एक सरसों को तेल का दीपक भी जरू जला दीजेगा इससे पित्र देव प्रसन होंगे और पित्र दोस बदल जाएगा पित्र आशिरवाद में और इस महीने में आप जो भी काम करते हैं अच्छे कर अपने जो उनके बंसज होते हैं उनके यहां रहते हैं उनको देखते हैं उन्हें आशिरवाद बरसाते हैं इसलिए बहुत नियम और धर्म के साथ इस महीने को आपको पूरा करना होगा तो पित्र पक्ष में आप एक छोटा सा काम कीजे साम के समय सरसों का तेल का दीपक ग गाय के घी का दीपक दच्छिण मुखी लाओ करके रोज जलाएं पूरे पित्र पक्ष के दावरान जलाएं लेकिन कहां पर जलाएं ये भी जानेंगे लेकिन एक बात याद रखना है आप रोज नहाईए तो पवित्र नदी सरोबर में नहाईए अगर संभव ना हो तो नहा में शनान करेंगे तो दच्छिण की तरफ अपने पित्रों को जलाएं ये फिर आप चाहें तो किशी ब्राम्हर से भी करवा शकते हैं तो पित्री गायत्री मंत्र क्या है कैसे पार्ट करेंगे ताकि आपके जीवन में परिशानिया समाप्त हो ओम पित्र गणाए बिद्मह जकत धारणी धीमह तन्नो पित्रो प्रशो दयात इस मंत्र का रोज तीन बार जाप करना है याद रखे तीन बार कब करेंगे जवाब पित्र देव के निमित जलार्पित करेंगे तो इसके बाद इस मंत्र को जाप करें इस मंत्र का जाप रोज करिएगा सोला दिन तक लग अपने घर के दच्छिर भाग पर आप दीपक जरू जिला के रखिएगा दच्छिर भाग में पितर देव रहते हैं आपका घर के जो दच्छिर भाग होता है वहाँ पर पितर देवों का निवास इस्थान होता है क्योंकि जब वह अपने पितर लोक से आते हैं धरती पर अप दिपक सही, दच्छन मुखी लाओ करके आपको रोजाना एक दिपक आपको अपने घर के दच्छन भाग की तरफ यानि दच्छन दिशा की और आपको जलाना चाहिए। आप इस दिन चाहें तो अपने घर के मुख दरबाजे की दोनों तरफ बाएं और राइट्स हैं, दोनों तरफ आप एक यानि की दीपक जलाएं। पितर देवों का इश्मरण भी करना है, जैसे की ओम पितर देवायन में इस मंतर का जाब भी करना है, गायतरी मंतर तो करिये, यहनि की पितर जो गायतरी मंतर है वो तो करिये, लेकिन ओम पितर देवायन में इस मंतर का जाब करें, वैसे तो कहा जाता है कि पितर देव के र पितर देवों का अश्रवाद पितर पक्ष में जरूर प्रात करना चाहिए क्योंकि पितर देव अगर प्रसंद हो जाते हैं तो जीवन के बड़े से बड़े कश्टों को भी तुरंत दोर कर देते हैं, घर में शुक्षम्रदी हमेशा बनी रहती है, घर में धन धान उसके बाद आपको अपने घर में यानि कि दच्छन दिशा की तरफ आपको एक दीपक जला देना है अगर एक से ज्यादा भी जलाएंगे तो आपकी मर्जी लेकिन कम सकम एक दीपक जलाएंगे तो पितर दोस बदल जाएगा पितर आश्रिबाद में सभी करश्टों से सभी स सबकुष प्राथ होता है हमारे केडियर हमारे नौकरी हमारे बिजनेस व्यापार सब कुछ चलता है घर में शुक शम्रदी बनी रहती है संतान की प्राप्ति बैभाहिक जीवन में शुक हर प्रकार के कश्टों से भी छुटकारा मिलता है इसलिए पित्रपक्ष में आपको जरूर यानि पूजन करना चाहिए और इस बार कहिए पित्रपक्ष दस सितंबर यानि दो हजार वाईस में दस सितंबर से सुरू हो रहा है भादपत के पोड़ी में तेती से और या है अश्णी मास के अमवश्या तेती यानि की 10 सितंबर से 25 सितंबर तक या है पित्रपक्ष चलेगा तो इस दवरान आप यह उपाई जरूर करें तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दिए जर जर शेयर करें और चलूंकर सब्सक्राइब करेंगा जय सनिदेव